नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। दोस्तों, अगर आप अपने लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, शरदीय नवरात्रि का पर्व चल रहा है। शरदीय नवरात्रि को धर्म के अधर्म पर और सत्य की असत्य पर जीत का प्रतीक माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इन्हीं नौ दिनों में माँ दुर्गा धरती पर आती है। धरती को उनका मायका कहा जाता है। इन दिनों दुर्गा उत्सव के तौर पर देश भर में धूमधाम से मनाया जाता है। कलश स्थापना कर इन नौ दिनों तक व्रत उपवास किए जाते हैं। नवरात्रि के नौ दिनों तक भक्त माँ के अलग अलग नौ स्वरूप की पूजा अर्चना करते हैं। मान्यता है कि नौ दिनों तक भक्ति भाव से माँ दुर्गा की पूजा करने से वो प्रसन्न होकर भक्तों के सभी कष्ट हर लेती है। घर में सुख शांति बनी रहती है और माँ अपने भक्तों की सभी मनोकामना पूरा करती है। शास्त्रों में नवरात्रि के दिनों को लेकर कुछ खास नियम वर्णित है। कुछ कार्यों करने ना करने के नियम बताए गए हैं, जिनका पालन नवरात्रि के दौरान माता रानी के भक्तों को अवश्य करनी चाहिए। अगर आप इनमें से कोई भी वर्जित कार्य गलती से भी नवरात्रि के दिनों कर देते हैं तो आपको माता रानी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता है। व्रत और पूजन का पूर्ण फल आपको प्राप्त नहीं होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कार्यों के बारे में बताएंगे जिन्हें नवरात्रि के दौरान भूल कर भी नहीं करना चाहिए। गलती से अगर आप ये कार्य करते हैं तो आपको दोष लग सकता है। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नवरात्रि के दौरान घर के स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। घर के मुख्य दरवाज़ा पर गंदगी बिल्कुल भी ना होने दें। मंदिर और मंदिर के आसपास साफ सफाई और पवित्रता बनाकर रखें। हिंदू परंपरा के अनुसार नवरात्रि के पहले दिन कलश की स्थापना की जाती है। अगर आपने भी अपने घर में कलश की स्थापना की है तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि नवरात्रि के दौरान नौ दिनों तक आपके घर में कोई ना कोई व्यक्ति सदा उपस्थित रहे। अपने घर को खाली छोड़कर कहीं भी ना जाएं। कलश स्थापना के बाद अगर आप घर को खाली छोड़ देते हैं तो इससे आपको नवरात्रि व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त नहीं होता। नवरात्रि के पहले दिन अखंड ज्योत भी जलाई जाती है। अगर आप अखंड ज्योति जलाने का प्रणय ले चुके हैं तो ज्योति नौ दिनों तक जलती रहनी चाहिए। गलती से भी अखंड ज्योति बुझनी नहीं चाहिए। इन नौ दिनों में भूलकर भी वाद विवाद, लड़ाई झगड़ा, क्रोध इत्यादि नहीं करनी चाहिए। माता रानी को क्रोध बिल्कुल भी पसंद नहीं है। शास्त्रों में बताया गया है, जिस घर में कलेश कला होता है वहाँ माँ लक्ष्मी कभी नहीं ठहरती। हमारी संस्कृति में कन्याओं को माँ दुर्गा का स्वरूप माना गया है।
इसलिए नवरात्रि में कन्या पूजन का बहुत ही महत्व माना जाता है। नवरात्रि के व्रत और पूजन कन्या पूजन के बिना अधूरे माने जाते हैं। इसलिए नवरात्रि के दौरान भूलकर भी किसी कन्या या महिला का अपमान ना होने दें, उन्हें दुख ना पहुंचाएं, उनका पूरा सम्मान करें, नहीं तो माँ दुर्गा नाराज़ हो जाते हैं। नवरात्रि के दिनों में वैश्विक सुखों पर नियंत्रण रखना अति आवश्यक है। इन दिनों में हर एक व्यक्ति को ब्रह्मचर्य का पालन जरूर करना चाहिए। माँ की पूजा अर्चना पवित्र मन से करने से ही माँ प्रसन्न होती है। इसलिए इन दिनों में शारीरिक संबंध नहीं बनानी चाहिए। नवरात्रि के पावन पर्व में स्वादिकता का भी विशेष ध्यान रखना चाहिए। नवरात्रि के पूरा फल प्राप्त करने के लिए आपके आहार विहार और विचारों में तामसिकता नहीं होनी चाहिए। इन दिनों तामसिक चीज़ों के सेवन से भी बचें। प्याज, लहसुन, मांस, मंदिरा इत्यादि का सेवन भूलकर भी ना करें। नवरात्रि के नौ दिनों में बाल नहीं काटने चाहिए। पुरुषों को भी दाढ़ी मूछ भी नहीं बनानी चाहिए, नाखून भी नहीं काटनी चाहिए। इन दिनों सिर्फ शुभ और मंगलकारी कार्य किए जाते हैं। माँ दुर्गा को लाल रंग बेहद प्रिय है, तो इन नौ दिनों में माता रानी की पूजा में लाल रंग का फूल अवश्य चढ़ाएं, माता का लाल चुन्नी चढ़ाएं या लाल रंग का वस्त्र पहनाएं। नवरात्रि के दौरान बेल्ट, पर्स, बैग, जूते, चप्पल ऐसे चमड़े के चीज़ों को इस्तेमाल वर्जित माना जाता है। अगर आप माता रानी के मंदिर में दर्शन करने जाएं तो प्रवेश द्वार से पहले ही इन चीज़ों को बाहर निकाल कर रख दें। जिन महिलाओं ने पहले ही संकल्प लेकर व्रत रख लिया है तो उन्हें पीरियड आने के बाद भी नवरात्रि के सारे व्रत रखना चाहिए। व्रत के बीच में नहीं छोड़ें, लेकिन इन बात का ध्यान रखें कि पीरियड के दौरान आप माता रानी को स्पर्श ना करें, पूजन के सामग्री को स्पर्श ना करें, मंदिर ना जाएं, मानस पूजा करें, माता रानी के मंत्र का मन ही मन जप करें। नवरात्रि के दौरान अगर आप इन सभी बातों का ध्यान रखते हैं तो माता रानी का कृपा अवश्य ही प्राप्त होगी और नवरात्रि के व्रत और पूजन का पूर्ण फल प्राप्त होगा। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।